हाईलो इबरिवन वेलकम टू आनलाइन एकजाम आज 18 जून 2020 और आज के जितने भी करेंटरफर के कुश्चन इस वीडियो में डिसक्स किया गया है तो वीडियो को अब पूरा देखें और अच्छा लगे तो लाइक करना ना भूलें तो चलिए सुरू करते हैं पहला कुश्चन है मुखमल्द कली अबील गाजी एव किस देश के प्रधानमंत्री थे जिन्नोंने हाल ही में इस्थिपा दे दिया है तो अभी मुखमल्द कली अबील गाजी एव गाजी एव जो की किर्गिस्तान के प्रधानमंत्री थे जिन्नों हाले में इस्थिपा दे दिया है तो इस कोशन का आपसन B सही है किर्गिस्तान और किर्गिस्तान के रजधानी क्या है तो किर्गिस्तान के रजधानी है बिसकेक और उसकी करिंसी है सोम और इसमें एक टर्म है अफगानिस्तान तो अफगानिस्तान के रजधानी क्या है तो अफगानिस्तान के रजधानी है क और इसके मुद्रा है तजाकिस्तान की समोनी और कजाकिस्तान की राजधानी है अस्ताना और इसकी मुद्रा है टेंगे अगला कुशन देखते हैं किस राज ने आईटी पे सेवरों की मदद करने के लिए एक नौकरी पोर्टल कर्म भूमी लांच किया है तो अभी पस्चिम बंगाल राज जी ने आईटी पे सेवरों की मदद करने के लिए एक नौकरी पोर्टल कर्म भूमी लांच किया है तो इस question का option B सही है पस्चिम बंगाल और पस्चिम बंगाल के राजधानी है कोलकाता और पस्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री है ममता बनर जी और राज़ेपाल कौन है तो राज़ेपाल है जगदीस धनकड अब इसी में है बिहार बिहार के बिहार के राजधानी है पटना ब बिहार के मुख्यमंत्री है नितिसकुमार और राजपाल है भागुचौवान मडिपूर की राजधानी है इंपाल और इसके मुख्यमंत्री है बीरेंसिंग और राजपाल है नजमा है पतुला और उडिसा, उडिसा के राजधानी है भुनेश्वर और इसके मुख्यमंत्री है नमीन पतनायक और राजिपाल है गड़ेसी लाल तो इस कोशन से आपको इतनी जानकारी मिलती है आगला कोशन देखते हैं 1971 के युद्धनायक और महावीर चक्र पुरसकार बिजेता का नाम क्या है जिनका हाल ही में निदन हो गया है तो अभी राज मोहन बोहरा जो की 1971 की युद्धनायक थे और महावीर चक्र पुरसकार बिजेता थे जिनका हाली में निदन हो गया है तो इस कुशन का अप्सन भी सही है राज मोहन ओहरा अगला कुशन देखते हैं किस सहर में एक नई हाउसिंग स्टेट में सचिन तेंदूलकर कपिल देव और बिराट कोली साइथ भारती क्रिकेट दिगजों के नाम पर सड़के होंगी तो इस कुशन का अप्सन यह सही है मेलबर्न जो की आस्टेलिया में है अगला कुशन देखते हैं आलही में गेटबे लूनर आरबीटिंग और आउट पोस्ट खाबरों में था यह किस अंत्रिक्ष एजेंसी की परियोजना है तो यह नासा नासा की परियोजना है इसमें एक टर्म आ रहा है नासा नासा का फुल फर्म क्या होता है तो नासा का फुल फर्म होता है नेशनल एरोनोटिक्स एंड स्पेस Administration जिसकी अस्थापना वई थी 1958 को और इसमें ISRO दिया है ISRO का फुल फर्मोता है Indian Space Research Organization जिसकी अस्थापना वई थी 1969 को Headquarter है ISRO का Bangalore में और ISRO के चेयर्मैन है के सिबान और ISRO के फाउंडर थे बिक्रम सारा भाई एक और टर्म दिया है JAXA JAXA का फुल फर्म है Japan Aero Space Exploration Agency जिसकी अस्थापना वई थी 2003 में अगला कोशन देखते हैं कि समंत्राले ने भारतिय छेत्र पर जलवायू परिवरतन का पहला आकलन प्रकासित किया है तो अभी प्रिथवी बिज्ञान ने प्रिथवी बिज्ञान मंत्रा लेने भारति छेत्र पर जलवायू परिवरतन का पहला आकलन प्रकासित किया है तो इस कोशन का अप्सन सी सही है प्रिथवी बिज्ञान अगला कोशन देखते हैं भारत किस देश की बिजय परेड में भाग लेने के लिए त्रिकोणी सेवा दल भेजेगा तो अभी भारत रूस रूस देश की बिजय परेड में भाग लेने के लिए त्रिकोणी सेवा दल भेजेगा तो इस question का option D सही है रूज अगला question देखते हैं हाल ही में मन अरेगा के तहट सबसे ज़्यादा रोजगार देने वाला राज्य कौन बना है तो अभी उत्तर प्रदेश उत्तर परदेश मन अरेगा के तहत सबसे ज़यदा रोजगार देने watched principle राजे बना है तो उत्तर परदेश की राज़धानी ये लखनौ और इसके मुख्य मंत्री है योगी आदित्तिनाथ और राजेपाल है आनंदी बेन पटेल और बिहार के बिहार के मुख्यमंत्री है नितीस कुमार और राजेपाल है फागो चौहान और मद्धेपरदेश मद्धेपरदेश के मुख्यमंत्री है सीवराज सिंग चौहान और राजेपाल है लाल जी टंडन और गुजरात के मुख्यमंत्री है बिजे रूपानी और राजेपाल है अगला कोशन देखते हैं, हालही में बेल्जियम में भारत का राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? तो अभी बेल्जियम में भारत का राजदूत संतोस जहां को नियुक्त किया गया है. अगला कोश्चन देखते हैं हाल ही में आपरेशन डेजर्ड चेज किस राज्जे ने सुरू किया है तो अभी राजस्थान ने राजस्थान ने आपरेशन डेजर्ड चेज सुरू किया है तो इस कोश्चन का अपसन सी सही है और राजस्थान के मुख्यमंत्री कोन है तो राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं असोग गहलोत और राजेपाल हैं कलराज मिस्र और गुजरात के बिजे रूपानी और राजेपाल हैं आचारे देव ब्रत और हरियाना के हरियाना के मनुहरलाल खटर मुख्यमंत्री हैं और सत्य देव नारायर आ जेपाल है तो इस question से आपको इतनी जानकारी खिलती है तो इस वीडियो में आपको 18 जून के current affair discuss किया गया तो यह वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो subscribe करना ना भूलें thank you